नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तेश शितमबर और एक अक्टूबर के आपके राशी के महाराशी फलके बारे में यानि कि दोस्तों सितवरमा के आकरी दिन और अक्टूरमा के पहले दिन आप शबी के लिए केश होई तो धूंगे याश में गरहों के सितधी के एक्से होंगे क्या क्या यूग बनेंगे और इन्हें शबी का शराब की राशी पर क्या होगा किनकी चीज़ों को लेकर याश में आपको शावधान रिने होंगे और आकिर कौन कौन श्रीकार याप के लिए भाग शरी होगा दोस्तों याश में आपका लब लाइब के शरी रहेगा श्वास्त के सा रहेगा के रिट के शरी रहेगा दोसों इन्हें दो दुनों में आपका पारिविर्ग जोन केशा रहेगा आर्तिक सिती और धन को लेकर सितियां केश होई तो दोंगे इन्हें श्रभी की महत्तपोंच जानकार देंगे तो दोसों वीडियो को बिल्कुल इमिश ना करें और शुरू से लेकर अंतर तक जरूर देखें दोस्तों वीडियो के अंतर में बहुत ही अच्छे उपाई है जरीया आप करके इन दुनों को और भी ज़्यादा लाबकारी बना पाएंगे उश्रे पहले दोस्तों इदिया आप चैनल पर नहीं है तो दोस्तों निवादन है चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश करके और पर श्लेट कर दें तो आई दोस्तों बात करते हैं जान लेते हैं पहले गरहों की सधी के बारे में शबसे पहले दोस्तों तीस शितमबर की बात करें तो दोस्तों इस दिन गुरुवार का दिन रहेगा किश्मबस की नौम मितिती रहेगी और इस दिन पनुवर्शु नाम का नशत रहेगा दोस्तों दिन योग की बात करें तो परिग नाम का योग रहेगा शाती इस दिन शीव नाम का भी शुब योग रहेगा ये दोस्तों माईने के आकरी दिन में बहुत ही अच्छे योग है ये आपके कारियों के लिए बहुत ही ज़्यादा लाब कारी स्थियां आपको देंगे राव कल के शमाई दिन दोपार के एक बचकर 45 मिट से गए कर शाम के तीन बचकर 14 मिट रहेगा दोस्तों दिहान रहेएं आप यह शमाई को भी शुब और महतमौन कारे को reduction करें और दोस्तों जार माई दिन मेथुन राश को परांथ करकर राश में संचार कर जाएंगे में दोशन अक्टूवर महा के पहले दिन की बात के रिए तो दोसों निन शुकर वार का दिन रहेगा दोसों दिन यूग की बात के तो शीव नाम के शुबू के उब्राण्ती शर्वार शीवी नाम का शुबू रहेगा और महीने के शुरुवात ही आप के लिए बहुत ज़्यादा लाब करेंगे बस दो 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 इस दिन राहू कल शमय आप शावधन है और यह शमय रेगा शुबा के 10 बचकर 46 मिनट चले कर तो परके 12 बचकर 16 मिनट तक और दोस्तों चदरमा इदन करकर राशी पर शंचार करेंगे तो आई दोस्तों बात करते हैं इन दो दुनों की जो गरहों के इस्तिती है और चदरमा का यह जो गोचर है आपकी राशी उपर क्या-क्या परवह लेकर आती है चलिए दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से आपको फंस सकते हैं यसमी इनका आपको शामना करना पड़ेगा परिश्रम की यसमे जो है अधिकता होगी यात्रा में आपको कश्च हो सकता है कारोबर में इन दुनों जो है उतार चड़ाव की शामना है वहें दोस्तों इंदों में न्यालिन कारियों में उल्जनों का सामना करना पड़ेगा नोकरी में दोड़ भाग की अधिकता यश्मी जो है रहेगी वह दोस्तों इंदों में आपके लिए जो समय होंगे वह शायक परिजिना के विश्दार का समय हो सकता है आप अपने किरेट्वी आइडिया से कुछ अच्छा लाब कमाने की स्थिति में यश्मी में रहेंगे इन दोनों में ख्याती मिलने के जो है बहुत अच्छा योग बन रहा है दोस्तों कुछ लोगों को अपने किसी खास मित्र के जरिए नया जौब या फिर बिजनेस का उफर मिल सकता है यह जो समय होंगे आपके लिए आपके लिए काफी लाब प्रस्त में होग साथी दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होंगे अगर आपकी enjoyed बात करें तो करेर के लिए आचा रहेंगा आपके काम यह समय असानी से पूरी हो सकते हैं दोस्तों इन दुरों में जमिन ज्यादात की मौलों में पढ़ने से आप बचें अन्य था कानौनी विवाद में इन दोनों में आप जिसके साथ एक बार जूड़ जाएं समझिए आज जीवन उसका साथ देने वाले हैं किसी भी हाल में अपने साथी से दूरी बना कर नहीं रख सकते जिसके भी साथ वे भानोदों रूप से जुड़ते हैं उनके प्रतिवे हमेशा मेंदार रहेंगे और उ स्वास के बात करें तो इन दुनों में आप आपका श्वास की मामले में जो समय होंगे आपको सिथारों का साथ मिल सकता है इन दुनों में आपको अत्यदिक काम का बोज की कारण जो है ठकान का भी अनुगव होगा लेकिन सिथारों के साथ की कारण आप उन कामों को करेंग अंकर हेगा आठ वह दोस्तों इंद्रों में ग्रेंजी की दिरिष्टी से यह जो आपके लिए शमय होंगे थोड़ा कठनाई भरा समय होगा नोकरी वयशाय में आपको कोई बाधा या फिर तकलीब नहीं होगी परन्तु माता-पिता के साथ जो है मध्वेद होने की पूरिश तो दोस्तों इसमय आपकी प्रोफेशनल लाइफ जो है बहुत ही डिमांडिक होगी इसलिए कुछ कठेन चुनोतियों के लिए आप इसमय त्यार हो जाएं मिटिंग में भाग लेने से आपको इसमय बचने की खोशिश करनी चाहिए क्योंकि वे जो समय होंगे वे आपको अ सदिक उमीद आप कर सकते हैं लेकिन गिनेज आपको प्यार की मोर्चिप और और सद्दिन की उमीद कराते हैं दोस्तों यह में आपको साधन ना होगा ताकि आपके शब्ध आपके पीर को चोटनो दे सुनक्जित करें कि आप जो कर रहे हैं अंकार आपकी दिमाग पर सासन नहीं करें और जो है नहीं आपकी रिष्टों को भी या प्रवाइद करें वहीं दोस्तों इंदों में अगर आपकी आर्थिक स्थे की बात करें तो यह जो आपके लिए शमय होंगे जो आपको कोई भारी खरच का संकेत नहीं मिल रहा है आप यह जो समय होंगे इन दिनों में फाइनेंशियल मोजबुत्य को लेकर चिंतित रह सकते हैं यदि आप पार्टनर्सीप में बिजनस करते हैं तो दोस्तों यह जो समय होंगे आपका फाइनेंस अच्छा ह रहेगा आपको निज जिवन में खुसी मिलेगी शाथ ही आपको पेशबर जिवन में अप्छितर से होगी और उन्हें शाहर नाभी के जाएगी यह दुग दोस्तों समय आपको और अधिक काम करने के लिए प्रिर्थ करेगा कुल मिलाकर आपको चार और जर यस में खुशियां है खुशियां रहने वाली है? वहे दोस्तों के शवास्त चुजदूर्स रहने की पूरी उम्मिद है। आप अपने श्वास के चलते जो हैं अपने दोस्तों के शाथ खेलने का प्लान बना शकते हैं। दिन निवेश करने से इंदरों में आप बचें ये जो समय होंगे पारिवरिक आयजन में आप सभी के ध्यान का केंदर रहेंगे प्यार एक एसा जज़बा है जिसे नौशिर्फ महसुस किया जाना चाहिए बलकि अपने पीरी के साथ माटना भी चाहिए अचानक ये जो समय हो होंगे हकीकत महसुस करेंगे और जानेंगे कि यह आपके जीवन की सबसे अच्छा घटना थी दोस्तों शमय मूफ्त जरूर है पर बेकिस्मती भी है इसलिए अपने अधूर्य कारियों को निप्टा कर आप बने आने वाले दिनों के लिए जो है चिंता मुक्त हो सकते हैं दोस्तों इंदरों में आपके लिए जो समय होंगे लंगड़े अपाई जो व्यक्ति की शेवा करने से आपकी जो आर्थिक स्थिधी है वह इंदरों में सुद्रिल होगी और आने वाले शमय भी आपका बहतर होगा तो ऐ दोस्तों अब बात करते हैं बहुती सरल और तोड़की के बारे में दोस्तों आप इन टोड़के को अपने जोन में शुकी रहने के लिए अपना सकती हैं दोस्तों ब्रश्पतिवार या फिर मंगलवार को साथ गाठ हल्दी थोड़ा सा गुड़ इसके चाथ पीपल का एक टुकड़ा इन सब को मिलाकर पोटली में बा जिस दिसा में बदू का घर हो उसी दिसा में फैकने से वर बदू में प्रेम बढ़ता है वह दोस्तों उसके प्रांत विसेस कारी के लिए घर से निकलते शुमें एक साबुत निम्मू लेकर गाय के गोवर में दबा दें तथा उसके उपर थोड़ा शा कामियां सिंदूर शिड़क दें तथा कारी बोलकर चली जाएं तो आपका कारी जो है निस्सीदी बन जाता है तो दोस्तों और ऐसे अधिक जानकारे के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें शेयर करें धन्यवाद